नमस्कार स्वदेशी उपचार में आपका स्वागत है दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी पेट साफ करने के तरीके मित्रों पेट की विमारिया जैसे गयास, एसिडिटी, पेट में दर्द होना, पेट में बहुती जलन होना आज की मुख्य समस्य है आपको अगर ऑफिस में भुक लग जाए तो आप आराम से तला हुआ वड़ा पाओ या समोसा खा लेती हो लेकिन आप कभी सोचते नहीं कि इसका आपकी शरीर पर क्या परिणाम होगा इसलिए दोस्तों आज हम देखेंगे पेट साफ करने के तरीके दोस्तों आप खाते समय सलाद, फॉल, हरी सबजिया इनका भी सेवन करना चाहिए इससे पेट की समस्या नहीं होती है डॉक्टोरों का कहना है कि शरीर को जितने भी रोग होते है उनकी शुरुआत पेट से ही होती है पेट साफ करने के लिए एक चमत शहत हलके गरम पानी में डाल कर रात को सोने से थोड़ी दर पहले पी लें अगले दिन आपको टोईलेट में किसी परिशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा अगला उपा है आप रात को सोते समय हलके गरम दूद में कैस्टिड ओयल मिला कर इस मिश्रन को पी लें सुबह आपका पेट आसानी से साफ हो जाएगा डॉक्टरों का भी यही कहना है पेट साफ करने के आयरुवेदिक उपचार में त्रिफला चुर्म भी पेट साफ करने के लिए बहुत ही असरदा होता है पाच्छे ग्राम त्रिफला चुर्म और दोसो ग्राम हलका गरम दूद साथ में पीने से पेट की समस्या हमेशा के लिए चली जाएगी लेकिन आपने यह सभी प्रयोग रोजाना करने चीए कुछ लोग यह प्रयोग थोड़े दिन करते है और फिर अपने पुरानी दिर्चरिया पर आ जाते है यह बहुत गलत बात होती है दोस्तो आप दिन भर में तीन से चार लिटर पानी ज़रूर पिये शरीर में पानी की मातरा कम होने पर पेट में मल सूख जाता है जिससे हमें कव्ज हो जाते है इसलिए पानी ज़्यादा पीना चाहिए तनाव लेने से भी पेट की समस्या बढ़ सकती है इसलिए टेंशन किसी बात का ना ले अगर आपको कोई बात का बहुती टेंशन है तो डिप्रेशन में ना जाते हुए इसने कोई भी समस्या को थंडे दिमाख से हल करना सिखना चाहिए इससे आपको और भी बिमारिया नहीं होगी आप एकदम तंदुरूस जिंदगी जी होगे तो दोस्तों कैसी लगी हमारी जानकारी इसी प्रकार की जानकारी के लिए हमारे चैनल को लाइक करे, शेर करे, सिस्क्राइब करे, धन्यवाद